BiggBoss14 की इस हफ्ते की रैंकिंग्स क्या हैं? जी हाँ, वो लोग जो नॉमिनेटेड थे उनकी बात नहीं कर रही हूँ, टोटल जो 12 लोग घर के अंदर हैं इस हफ्ते की according to social media engagement impressions उनकी क्या पोजीशनिंग है, कौन किस नंबर पर है। आप लोग के लिए थोड़ा शॉकिंग है क्योंकि कुछ लोग फिसले लुढ़के हैं और कुछ लोगों ने बहुत बड़ा गेन किया है। मैं आपको बताती हूँ कहाँ से शुरू करूँ, नंबर 1 से या नंबर 12 से। फिलहाल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त सरिता। शुरुआत करते हैं नंबर 12 से। नंबर 12 पर हैं सोनाली फोगाट, जो घर के अंदर आई थी, बहुत शांत थी, मगर अब उन्होंने अपना रौद्र अवतार लेने की शुरुआत की है और हम उस जूतम पैजार का इंतज़ार कर रहे हैं जो वो घर से बाहर कर कर सुर्खियां बटोर कर घर के अंदर आने के लिए वैलिड हो गई थी। घर में कब वो करती हैं देखना इंटरेस्टिंग होगा। नंबर 11 पर है राहुल महाजन। राहुल महाजन जो एक एलिमेंट जोड़ रहे हैं, बिग बॉस उनको लगातार पुश कर रहे हैं, मगर उनकी तबीयत शायद ठीक नहीं है, मगर उसके बावजूद एक वो घर में अपनी जगह बनाकर रखे हुए हैं। नंबर 10 पर अर्शी खान है। नंबर नौ, नौ पर अभिनव शुक्ला हैं। अभिनव नंबर 9 पर आ गए हैं, चूँकि रुबीना के फैंस उन्हें वोट नहीं दे रहे, अभिनव के फैंस दे रहे हैं, लेकिन फिर भी उन, उनके बाद, अभिनव के बाद 3 और लोग हैं, अर्शी, राहुल और सोनाली। नंबर 8 पर निकी तंबोली है, यानी आप सोचिए निकी तंबोली और अभिनव शुक्ला एक साथ ऑलमोस्ट खेल रहे हैं, बहुत कम वोट्स का मार्जिन है। निकी तंबोली वो हैं जो पहले हफ्ते में विनर लग रही थी, जो पहले हफ्ते में सबसे टॉप कॉन्टेस्टेंट लग रही थी। नंबर 7 पर राखी सावंत हैं। ऑर्मेक्स की जो टॉप 5 की लिस्ट है उसमें राखी सावंत नंबर 4 पर हैं, पर सोशल मीडिया की जो रिपोर्ट है वो बताती है आ, कि राखी सावंत नंबर 7 पर है। Vikas Gupta mastermind across the seasons, जिनको एली कहते हैं, आप हर सीजन में टपक पड़ते हैं, विकास गुप्ता नंबर 6 पर हैं। नंबर 5 पर कौन है? नंबर 5 पर एजाज खान है, वो जो बहुत स्ट्रॉन्ग कॉन्टेस्टेंट हैं, वो जो खेल में कहीं ना कहीं अकेले पड़ गए हैं, वो जिनको कोई साथी सूट नहीं हो रहा, वो जो फिर भी स्ट्रांग लगते हैं, फैन उनके अब धीरे धीरे बन रहे हैं। Eijaz Khan, oh my god, number 4 पर आ गए हैं वो जिनको बचाने आने वाले उनसे ऊपर बाजी मार गए हैं, जी हाँ, सपोर्ट करने। नंबर 4 पर जैस्मिन भसीन है, नंबर 4 पर है जैस्मिन भसीन और एली गोनी जो उनको सपोर्ट करने आए थे वो नंबर 3 पर पहुंच गए हैं। Can you beat this? पहले भी ऐसा हो चुका है। नंबर 2 पर है और नंबर 1 पर कौन है? क्या राहुल ने रुबीना को हरा दिया या रुबीना ने हर वक्त की तरह, हर बार की तरह अपनी पोजीशन बरकरार रखी? तो भाई राहुल नंबर 2 पर हैं। जब से वो आए हैं नंबर चार, पाँच, चार से ग्रो करते हुए दो तक पहुंचे हैं और रुबीना अपना नंबर एक की जगह छोड़ने के लिए तैयार नहीं। नंबर एक पर है रुबीना, जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं, जिनके सबसे ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग है। तो ये इस हफ्ते की बिग बॉस की Ranking थी। आपकी Ranking क्या है ज़रूर बता दें कमेंट सेक्शन में, और आपसे मुलाकात होगी यहीं पर अगले वीडियो में। फिलहाल दीजिए इजाज़त।